Hello friends, welcome to my channel The Composite Canvas. तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे बच्चों में जो खांसी होती है, जिसके वजह से congestion होता है और वो ठीक से सो नहीं पाते हैं, इसके लिए एक बेस्ट होममेड रेमेडी। सर्दियों में और बारिश के मौसम में बच्चे और बड़े अक्सर बीमार होते हैं। इस मौसम में वायरल इन्फेक्शंस की संख्या बढ़ने के कारण बच्चों में बार-बार सर्दी और कफ की समस्याएँ देखने को मिलती है। कफ अधिक मात्रा में होने की वजह से बच्चे रात को ठीक से सो भी नहीं पाते हैं, खाना नहीं खा पाते हैं और बहुत अस्वस्थ हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में पेरेंट्स तुरंत अपने बच्चों को डॉक्टर के पास ले जाते हैं और इतनी छोटी सी उम्र में बच्चों को एंटीबायोटिक्स और कफ की दवाइयाँ खानी पड़ती है। आप सभी को पता है कि ये दवाइयाँ बच्चों को इतनी कम उम्र में बार-बार देना हानिकारक होते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ एक घरेलू नुस्खा जो आप घर पे ही कर सकते हो, जिससे हमारे बच्चों की सर्दियाँ बिल्कुल सुरक्षित निकले और कफ से एक दो दिनों में ही छुटकारा मिल जाएगा और वो हानिकारक एंटीबायोटिक्स लेने से बच जाएँगे। अगर इनके अलावा भी आपके पास कोई और टिप्स हो तो कमेंट सेक्शन में हमारी पूरी कम्युनिटी के साथ शेयर करके उनकी हेल्प करें। जो उपाय मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये एक बिल्कुल आयुर्वेदिक उपाय है और इस दवाई को लेने का सुझाव काफ़ी आयुर्वेदिक डॉक्टर्स भी देते हैं। कफ भगाने के अलावा ये उपाय के अन्य भी कई फायदे आपको बताने वाली हूँ, तो ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसका साहित्य बिल्कुल आसानी से हमें मिल जाता है। काफ़ी लोगों के घर में, घर के आसपास भी इसका पौधा आपको मिल जाएगा। इस पौधे को हम इंग्लिश में aloevera कहते हैं। इसे हिंदी में घृत कुमारी और मराठी में korfad कहा जाता है। तो aloevera का उपयोग आजकल काफ़ी कॉस्मेटिक्स में भी पाया जाता है, पर aloevera के जेल से कफ के लिए दवाई कैसे बनानी है ये आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि हम कोई भी aloevera का पौधा इस दवाई के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। अगर हम वो aloevera का सही पौधा नहीं समझ सकते हैं तो कोई भी आयुर्वेदिक दुकान से हम इसका पल्प खरीद सकते हैं या अमेज़ॉन से aloevera का पौधा या इसके रेडी टू यूज़ पत्ते खरीद सकते हो। ये है हमारा aloevera का पौधा। हमें एक पूरी तरह से उगाया हुआ मोटा aloevera का पत्ता कट करना है।
इस पत्ते के बाजू में नोकीले कांटे होते हैं, इसीलिए इसे ध्यान से कट करना है। इस प्रकार हमें aloevera के पत्ते को कट कर लेना है। ये अंदर का जेल हमें यहाँ दिख रहा है। अब हम इस पत्ते को पानी से अच्छी तरह से धो लेंगे। पानी से धोने के बाद पत्ते के दोनों साइड के कांटों को हमें कट कर लेना है, क्योंकि इसके कांटों में जो केमिकल्स होते हैं वो हम अपनी दवाई में इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। फिर aloevera के पत्तों को दो टुकड़ों में कट कर लेना है। अब हमें aloevera के टुकड़ों को गैस पे सेक लेना है। इसके लिए मैंने यहाँ एक स्टेनलेस स्टील की जाली का इस्तेमाल किया है। इसे तंदूरी जाली या रोस्टर ग्रिल भी कहा जाता है। ये आपको अमेज़ॉन या आपके घर के आसपास यूटेंसिल्स वाले स्टोर में आसानी से मिल जाएगी। आप चाहे तो डायरेक्ट गैस पे भी रख सकते हो, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि आप जाली रख के ही सेकें, क्योंकि गैस पे डायरेक्ट रखने से aloevera जब पूरी तरह से पक जाएगा तो वो बारीक हो जाता है, जिसके कारण वो गैस के बर्नर में गिर जाता है और फिर निकालने में मुश्किल होता है। ये मेरे साथ काफ़ी बार हो चुका है, इसलिए मैं जाली रेकमेंड करती हूँ। हमें ये aloevera के टुकड़े धीमी आंच पे सेक लेना है। इसे करीब सात से दस मिनट तक पूरा काला होने तक सेकें, जब तक ये पत्ते पूरे काले ना हो जाए तब तक। दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है। अब ये हल्का हल्का काला होने लगा है।
ये पूरी तरह काला होने के बाद हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे चिमटा के सहायता से एक प्लेट में निकाल लेंगे। फिर aloevera के ऊपर वाले ये काले छिलके के लेयर को हम निकाल लेंगे और इसके अंदर का जेल यूज़ करेंगे। जेल को निकालने के लिए हमें छन्नी का इस्तेमाल करना है। यहाँ मैंने एक स्टील की छन्नी ली है। आप कोई भी प्रकार की छन्नी का इस्तेमाल कर सकते हो। aloevera के जेल को इस प्रकार से निकाल लेना है। तो ये रहा हमारा aloevera का जेल रेडी। अब इस aloevera के जेल में हम इस मिश्रण को मिक्स करेंगे। ये मिश्रण मैंने बना के रखा है। इसमें थोड़ी सी हल्दी, कूटे हुए अदरक का आधा चम्मच जूस, 15 से 20 तुलसी के पत्तों का रस और एक चम्मच शहद मिला लेना है। ज़रा सा वेखंड पाउडर, पर ये ऑप्शनल है। इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिलाकर बच्चों को ड्रॉपर या चम्मच से दे सकते हैं। अगर आपने आपके बच्चों को इस दवाई को पहले ना दिया हो तो एक चम्मच मतलब एक एम एल दे के देखें और फिर बाद में आप इसे सुबह और शाम दो बार दे सकते हो। ये दवाई देने से बच्चे का कफ उल्टी या पॉटी से बाहर निकल जाता है। तो अगर बच्चे को उल्टी हो जाए तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। दो दिनों के इस्तेमाल के बाद बच्चों में कफ काफ़ी मात्रा में कम हो जाएगी और आपके बच्चों को काफ़ी राहत महसूस होगी। जो भी congestion है नोज़ में या चेस्ट में वो निकल जाएगा और बच्चा आसानी से ब्रीथ कर पाएगा। मैंने मेरे बेटे को ये दवाई दी थी, तब भी उसने उल्टी से पूरा कफ निकाल लिया। अगले ही दिन उसे काफ़ी अच्छा महसूस हुआ था। इसका असर हर बच्चे की इम्यूनिटी के अनुसार अलग-अलग हो सकता है, तो इस दवाई को आप एक दो दिन और बढ़ाकर दे सकते हो। इस दवाई का इस्तेमाल बड़े भी कर सकते हैं, लेकिन इसकी मात्रा अधिक रहेगी। याद रखें, इस दवाई को गर्भवती महिलाएँ या स्तनपान करने वाली महिलाएँ बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। इससे आपके गर्भ पे असर होने की संभावना अधिक होती है। aloevera के पत्तों का या इनसे निकले हुए जेल का कफ की दवाई के अलावा और भी दूसरे फायदे होते हैं। तो चलो अब इन फायदों को जान लेते हैं।
काम करते वक्त अगर आपकी हाथ की त्वचा जल जाए तो आप तुरंत aloevera के जेल को लगा सकते हो। आपको तुरंत इससे ठंडक महसूस होगी और जलन से राहत मिलेगी। aloevera के जूस में विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं। ये जूस का सेवन करने से हमारा शरीर डिटॉक्सिफाई होता है। aloevera जूस पीने से पचन क्रिया सुधर जाती है। ये जूस हमारे शरीर में इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। aloevera gel का कॉस्मेटिक्स में भी काफ़ी प्रयोग किया जाता है। ये आपके makeup, moisturisers, soaps, sunscreens, shampoos में आम इंग्रेडिएंट होता है। इसका पल्प तो आप घर पे निकाल के भी आपके बालों में लगा सकते हो। ये बहुत ही बढ़िया कंडीशनर का काम करेगा। विंटर सीजन में आप aloevera के जेल को स्किन पे लगा सकते हो, जिससे स्किन का मॉइस्चर मेंटेन रहेगा और आपकी स्किन रूखी नहीं लगेगी। याद रखें, इसका इस्तेमाल आप आपके बच्चों की त्वचा पे ना करें, क्योंकि काफ़ी बच्चों में इससे रैशेज हो जाते हैं। ये सारे फ़ायदे और इसके जैसे अनेक फ़ायदों से उपयुक्त aloevera का पौधा आप आपके घर में ज़रूर लगाएं। इस वीडियो में बताए गए उपाय का आपके बच्चों को कैसे लाभ हुआ, ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और इसकी ज़रूर मदद हुई होगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बगल में दिए गए बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको मेरे वीडियोस के अपडेट्स सबसे पहले आए। ये बिल्कुल मुफ्त होता है। तो चलिए जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।